नमस्कार प्यारे साथियों, मैं अंकित कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Examcart Live पर। तो भाई आज है 16 अक्टूबर, डिस्कस करेंगे आज के मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs। ये एग्जाम कार्ट की तरफ से आने वाली रैपिड सीरीज है, छह किताबें हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट किताबें हैं आप लोगों के एग्जाम के लिए। बहुत ही अच्छी तरीके से टीम ने इनको डिजाइन किया हुआ है, तैयार किया है, ड्राफ्ट किया है। आप लोग इनके सैंपल PDF भी ले सकते हैं। आप लोग ध्यान रखना, अगर एग्जाम कार्ट की वेबसाइट से खरीदोगे तो आपको ये 35% भी डिस्काउंट पे, अगर आपने अंकित 10 कोड यूज़ किया तो 45%, यानी बेसिकली आपको जो है पूरा 684 में ये बुक्स मिल जाएंगी, जो कि मार्केट की एक बेस्ट सीरीज मैं कहूँगा आपसे, जो किसी भी एग्जाम के लिए अत्यधिक उपयोगी साबित होगी। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है कि देश का पहला कोयला सम्मेलन और प्रदर्शनी कहाँ आयोजित किया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेंगे आप लोग अच्छे से इस चीज़ को। 16 और 17 अक्टूबर 2022 को पहले राष्ट्रीय कोयला सम्मेलन और प्रदर्शनी जो है, इसका जो आयोजन है ये नई दिल्ली में किया गया। ठीक है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। ठीक है, कैलिफोर्निया द्वारा फोटोग्राफर द्वारा व्हाइट रेनबो देखा गया, ये किसी और पॉइंट का इसमें ऐड हो गया बेटा। ठीक है, ये इसका नहीं है, आप लोग ध्यान रखना इसका। ठीक है, चलिए आगे आपसे यहाँ बात की गई है कि ये जो आयोजन था ये Indian National Committee World Mining Congress द्वारा जो है ये किया गया है बेसिकली। ठीक है, आयोजन जो है Indian National Committee World Mining Congress, यहाँ पे ध्यान से इस वर्ड को देखें, Indian National Committee World Mining Congress द्वारा कोयला मंत्रालय के संरक्षण में किया गया सम्मेलन में, मतलब सम्मेलन में कोयला, ये जो सम्मेलन हुआ था इसमें कोयला, खान, बिजली, इस्पात, नीति आयोग, आपदा प्रबंधन मंत्रालयों के वरिष्ठ पदाधिकारी आदि लोग शामिल हुए थे इसमें। ठीक है, आगे अगर इसमें बात करेंगे आप तो अगर इसकी थीम की बात करोगे कि इसका विषय क्या रखा गया था, तो आप लोग ध्यान रखना, भारतीय कोयला क्षेत्र जो है आत्मनिर्भर भारत के लिए सतत खनन, यानी कि Indian coal sector sustainable mining towards at आत्मनिर्भर, ये देखिए ध्यान रखना आप लोग, टुवार्ड्स आत्मनिर्भर, इस दिशा में ये कदम है। ठीक है, Indian National Committee World Mining, ठीक है ध्यान रखना आप लोग, Indian National Committee World Mining Congress जो है बेसिकली अगर इसकी बात करोगे तो ये भारत की राष्ट्रीय समिति डब्ल्यू एम सी में भारत का प्रतिनिधित्व करती है। ठीक है, डब्ल्यू एम सी की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। यह संयुक्त राष्ट्र से संबद्ध एक संगठन है। इसका संचालन पोलैंड स्थित सचिवालय द्वारा किया जाता है। भारत में राष्ट्रीय समिति का उद्देश्य, ठीक है, राष्ट्रीय समिति का उद्देश्य डब्ल्यू एम सी के लक्ष्यों एवं उद्देश्यों को बढ़ावा देना है। भारत में आयोजित डब्ल्यू एम सी की गतिविधियों को व्यवस्थित वित्त और बंधित करना आदि है। आप लोग इस चीज का ध्यान रखना। वर्तमान में वी के तिवारी इसके कार्यकारी समिति के चेयरमैन हैं। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा गया है भाई कि विश्व भूख सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भाई भारत का इसमें स्थान है 101, जो कि स्थिति जो है काफी गंभीर दिखाई गई है। इसके लिए भारत ने आपत्ति भी दर्ज कराई है, ठीक है। 121 देशों को तैयार किया गया था ये सूचकांक। भारत 107वीं रैंक पर आया है। 2021 में भारत 101वें स्थान पर था, ठीक है। आप लोग ध्यान रखना, ये पीछे जो है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे आंसर इसका बेटा ए होगा, यानी 107वें पे, ठीक है। वर्ष 2021 का 101 है, वर्ष 2021 का एक है, आप लोग इस चीज का ध्यान रखना। भारत को 29.1 स्कोर के साथ, ठीक है, भूख स्तर के साथ में गंभीर श्रेणी में रखा गया है। और भारत के देखो पड़ोसी देश श्रीलंका चौसठवें, नेपाल इक्यासीवें, बांग्लादेश चौरासीवें, पाकिस्तान निन्यानवे स्थान पर है। बताओ ये हालत है, ठीक है। और भारत को देखो कहाँ पहुंचा दिया, जबकि हमसे ज्यादा परेशान तो इन देशों में लोग रहते हैं, है कि नहीं। अब देखो इसकी अगर गणना की बात करोगे तो चार आधार पर की जाती है। एक कुपोषण या अल्पपोषण, दूसरा चाइल्ड स्टंटिंग, ठीक है, तीसरा चाइल्ड वेस्टिंग और चौथा होता है बेटा बाल मृत्यु दर। क्लियर है? चलिए आगे देखेंगे। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जो जयंती है बेटा ये कब मनाई गई? तो आप लोग ध्यान रखना 15 अक्टूबर को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जिन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है, इनकी जन्म जयंती मनाई गई, ठीक है। मिसाइल मैन इनको कहा जाता है भारत का। वहीं बात करोगे अगर आप, इन्होंने भारत को दिया क्या, तो विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में मजबूत बनाने में इन्होंने एक बहुत अहम भूमिका निभाई है, ठीक है। इनके जन्म दिवस के अवसर पर हर साल 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस भी मनाया जाता है। वहीं इनका पूरा नाम की बात करोगे तो अबुल पाकिर जैनुल आबदीन अब्दुल कलाम, ठीक है। और अगर इनके जन्म की बात करोगे तो 15 अक्टूबर 1931 को, कहां पर? तो तमिलनाडु के रामेश्वरम में। उन्नीस सौ सत्तावन में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि एमआईटी से वैमानिकी इंजीनियरिंग यानी एरोनॉटिकल एरोनॉटिक इंजीनियरिंग इन्होंने की थी, ठीक है। कलाम जी की अगर बात करोगे तो भारत के पहले स्वदेशी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी एस एल वी थ्री को इन्होंने विकसित किया था, ठीक है। और इसके विकसित करने हेतु परियोजना निदेशक के रूप में भी इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। वहीं डॉक्टर कलाम की अगर बात करोगे तो 2002 से 2007 तक ये भारत के राष्ट्रपति भी रहे थे, ध्यान रखना। इन्हें लोगों विशेषकर छात्रों से बेहद प्रेम था और इसलिए इन्हें पीपुल्स प्रेसिडेंट भी कहा जाता था।
सात जुलाई 2015 तिरासी वर्ष की आयु में शिलोंग में इनका बेटा निधन हो गया। मुख्य रचनाएँ विंग्स ऑफ फायर इनकी बायोग्राफी है यानी आत्मकथा है। Ignited minds, unleashing the power in India, nation of India, ठीक है, इस तरीके का, या a vision of Indian youth, India 2020, a vision for the new millennium guided missiles, my journey जैसी इनकी पुस्तकें हैं। प्रमुख पुरस्कार की बात करोगे तो इनको पद्म विभूषण 1990 में और भारत रत्न की बात करोगे तो उन्नीस सौ सतानवे में। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है कि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी के किस राज्य की सरकार पर चंदपुरा झील का संरक्षण करने में विफल रहने के लिए 500 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। तो बेसिकली आपसे पूछा है ये किस राज्य में है, तो कर्नाटक में, ठीक है। चंदपुरा झील संरक्षण मामले में कर्नाटक पर विफल रहने के लिए 500 करोड़ का जुर्माना है भाई। एनजीटी का कहना है कि राज्य पर, राज्य पर्यावरण की रक्षा करने और नागरिकों को स्वच्छ वातावरण प्रदान करने में विफल रहा है। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण यानी कि एनजीटी की स्थापना 18 अक्टूबर 2010 को एनजीटी अधिनियम 2010 के तहत की गई थी। किसी भी पर्यावरणीय विवाद तथा मुद्दे से निपटने के लिए विशेष निकाय के रूप में कार्य करता है ये, ठीक है। आगे बात करते हैं तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत नागरिकों को एक स्वस्थ पर्यावरण प्रदान करने का आश्वासन देता है। मुख्यालय नई दिल्ली में है, ठीक है, एनजीटी का। और बेंगलुरु को जो है बेसिकली झीलों का शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बड़ी संख्या में झीलें मौजूद हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा गया है कि हाल ही में खाली स्थान आपको भरना है। वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने पन्ना टाइगर रिजर्व के बाघों के लिए एक नए टाइगर रिजर्व को मंजूरी दी है। पन्ना टाइगर रिजर्व तो भाई एमपी में स्थित है। थोड़ी सी डिटेल देखेंगे, ठीक है। रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व को मंजूरी दी है। ये टाइगर रिजर्व नरसिंहपुर, दमोह, सागर जिलों में स्थित है, दो में, ठीक है, नरसिंहपुर, दमोह और तीन, तीन जिलों में ये स्थित है, ध्यान रखना। Status of tiger in India 2019 के मुताबिक भारत के 20 राज्यों में उनतीस सौ सड़सठ टाइगर्स पाए जाते हैं। भारत दुनिया में सबसे ज्यादा टाइगर्स की संख्या वाला देश है। प्रोजेक्ट टाइगर पर्यावरण मंत्रालय के तहत केंद्र सरकार द्वारा संचालित एक योजना है जिसे 1973 में शुरू किया गया था। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय, मंत्रालय के तहत सांविधिक संस्था है। आप इस चीज का ध्यान रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि समाचारों में रहा कॉस्मिक बर्प क्या है? ये ब्लैक होल है, नया ग्रह या ब्रह्मांडीय विस्फोट है या तारा है? तो ये एक ब्रह्मांडीय विस्फोट है, ठीक है। 9 अक्टूबर को वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में अभी तक का सबसे बड़ा गामा रे विस्फोट देखा। इस गामा रे विस्फोट विस्फोट को G R V two two one double zero nine A नाम दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा गया है कि किस जीव में मानव मस्तिष्क कोशिकाओं का सफल प्रत्यारोपण किया गया है? तो चूहे में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। नवजात चूहों में मानव मस्तिष्क कोशिकाओं को प्रत्यारोपित कर एकीकृत करने में सफल रहे हैं, ठीक है। शोधकर्ताओं ने ऑर्गेनॉइड कहे जाने वाले मानव मस्तिष्क कोशिकाओं के समूह को युवा चूहों के दिमाग में प्रत्यारोपित किया। यह परीक्षण सीजोफ्रेनिया, ऑटिज्म जैसे जटिल मनोरोगों का अध्ययन करने और उपचार ढूँढने में सहायक होगा। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है, सक्रिय आतंकी संगठन से पैदा होने वाले शंघाई सहयोग संगठन के क्षेत्रीय आतंकरोधी ढांचा यानी एससीओ रेट्स, ठीक है, की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? ठीक है, तो दिल्ली में इसकी बैठक जो है बेटा वो आयोजित की गई है। सक्रिय आतंकी संगठनों से पैदा होने वाले खतरों को लेकर शंघाई सहयोग संगठन के क्षेत्रीय आतंकरोधी ढांचे एससीओ रेट्स की बैठक आयोजित की गई। नई दिल्ली में आय, नई दिल्ली में आयोजित की गई बेटा, ठीक है। चीन और पाकिस्तान समेत सभी सदस्यों के वरिष्ठ अधिकारियों ने हिस्सा लिया इसमें। पिछले कुछ वर्षों से अफगानिस्तान में कई अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठन जो हैं ये सक्रिय हुए हैं, जिनसे निपटने के लिए 2023 में सैन्य अभ्यास सॉलिडेरिटी 2023 करने का फैसला किया गया, यानी कि अगले वर्ष। चीन में इस अभ्यास, चीन में ये जो अभ्यास है इसको, इसका होना पॉसिबल है, देखते हैं अब कहाँ होता है, प्रॉपर हो पाता है या नहीं वहाँ पे, ठीक है। इस अभ्यास को मानेसर आतंकवाद विरोधी 2022 भी नाम दिया गया है। यह अभ्यास भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड मानेसर गैरिसन में संपन्न हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा गया है 2022 के अंत तक कितने बिलियन मोबाइल ई कचरा बन जाएँगे? तो 5.3 बिलियन जो है कचरा बन जाएँगे। किसकी रिपोर्ट के अनुसार? तो ध्यान रखना आप लोग, यूरोपीय संघ के डब्ल्यू ई ई ई यानी कि waste electrical electronic equipment forum के अनुसार 2022 तक लगभग 5.3 बिलियन मोबाइल जो है ये ई कचरा बन जाएँगे।
डब्ल्यू ट्रिपल ई के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक उत्पादों में से एक स्मार्टफोन सबसे ज़्यादा चिंता का विषय है। वर्तमान में दुनिया भर में लगभग 16 बिलियन से अधिक मोबाइल फ़ोन मौजूद है। तो ये एक बहुत बड़ा आंकड़ा हो जाता है बेटा, ठीक है। आगे आपसे पूछा गया है कि ज़्यादा औसतन पाँच किलो ई कचरा पैदा करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जिसमें आपसे पूछा गया है कि हाल ही में व्हाइट रेनबो कहाँ देखा गया है। तो आप लोग ध्यान रखना, अमेरिका के कैलिफोर्निया में व्हाइट रेनबो देखा गया है। किसके द्वारा? तो एक फोटोग्राफर के द्वारा। इंपॉर्टेंट वन लाइनर डिस्कस करते हैं आज के, जो किस राज्य सरकार ने ओला उबेर रैपिडो को 12 अक्टूबर से ओवर चार्जिंग के आरोपों पर ऑटो सेवाओं को बंद करने का आदेश दिया है? तो कर्नाटक ने ऐसा किया है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा तीन सदस्यीय आयोग का गठन यह जांचने के लिए किया गया कि क्या दलितों को एससी अनुसूचित जाति का दर्जा दिया जा सकता है, जो सिख धर्म या बौद्ध धर्म के अलावा अन्य धर्मों में परिवर्तित हो गए हैं। ठीक है, इस आयोग के प्रमुख कौन हैं? तो केजी बालाकृष्णन। आगे देखेंगे, आपसे यहां पूछा गया है कि पीएम डिवाइन योजना किस क्षेत्र के विकास के उद्देश्य से चर्चा में है? तो उत्तर पूर्व। मैंने इसके बारे में और डिटेल में बताया हुआ है अपनी प्रीवियस वीडियोस में, तो आप लोग अगर रेगुलर फॉलो कर रहे होंगे तो वहां आपको डिटेल्स और भी जानने को मिल जाएंगी। अदरवाइज मैगजीन आने वाली है, आप मैगजीन में देख लीजिएगा, हार्ड कॉपी में सारी डिटेल्स अवेलेबल करा दी जाती है। किस देश में वैज्ञानिकों ने the trapping zone के प्रमाण खोजे हैं? तो मालदीव। डेफ एक्सपो का बारहवां संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ? तो भाई गुजरात के गांधीनगर में, काफी चर्चा में रहा ये। किस नौसेना कमान द्वारा अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया गया? तो पूर्वी नौसेना कमान के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा गया है कि केंद्र सरकार ने इथेनॉल सब्सिडी योजना को कब तक बढ़ाया है? तो मार्च 2023 तक। अगला क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है कि हाल ही में जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जस्टिस अली मोहम्मद माग्रे को। आगे देखिए, आगे आपसे पूछा गया कि हाल ही में किस ट्रेन एक्सप्रेस का नाम बदलकर, ये देखिए यहाँ पे वोडेयार एक्सप्रेस कर दिया गया है? तो मैसूर बेंगलुरु टीपू एक्सप्रेस का नाम बदलकर। अगरतला में त्रिपुरा राज्य न्यायिक अकादमी का उद्घाटन किसने किया? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किया। आगे क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आपदा के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो तेरह अक्टूबर को, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपसे पूछा गया है कि आरबीआई ने आरसी यानी कि परिसंपत्ति पुनर्निर्माण कंपनी की स्थापना के लिए न्यूनतम पूंजी आवश्यकता को कितना बढ़ाया गया है? तो 300 करोड़ को। ठीक है, तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.